रेस्लर नर्सिंग यादफ डोपिंग विवाद पर नाशनल अंटी डोपिंग एजनसी यानि की नाड़ा आज अपना फैसला सुनाएगी तो वही भारती कुष्टी संगे के अधियक्षि ब्रिजभूशन शरण सिंग ने इस मामले की CBI जाज की मांग की है इनडी 24-7 पर भूशन ने ये भी कहा कि जो इस जूनियर पहलवान पर नर्सिंग की खाने में मिलावट की वो दिल्ली की चतरसाल स्टेडियम से जुड़ा है साथ ही आपको बता दे कि पहलवान नर्सिंग की खाने में प्रतिबंदी ड्रक्स मिलाने का आरोप एक नाबालिक जूनियर रेस्लर पर लगा है आरोपी एक नाबालिक जूनियर पहलवान बताया जा रहा है आरोपी का भाई भी इंटरनाशनल लेवल का पहलवान है नर्सिंग ने सोनी पत थाने में F.I.R दर्च कराई है नर्सिंग के लिए इंसाफ की मांग को लेकर धर्णा और प्रदेशिंग जारी है उदर हैदरबाद में भी बैडमिंटिन स्टार जुआला गुट्टा ने कहा है कि कोच और खेल से जुड़े अधिकारियों को ऐसे मामलों में एहतियात बरतनी चाहिए तो नर्सिंग डोपिंग मामले में जहां भारतिय कुष्टी संगे के अधियक्ष ब्रिभूशन शरंड सिंग ने सीबिया जाच की मांग की है तो वही बैडमिंटेन स्टार जुआला गुट्टा ने ऐसा मामलों के शिकार होने से बचने के लिए प्लेयर्स को एलर्ट रहने के लिए सलहा दी है तो वहाँ पर जो कैम्प की ब्योस्ता है बहुत आसानी से ये चीजें मिलाई जा सकती है उसमें कोई दोराय नहीं है इसलिए मैं मांग करता हूँ कि ये नर्सिंग का नाडा का जो जजज्मेंट आएगा उस जजज्मेंट को कोई बदल नहीं सकता है नाडा अगर जजज्मेंट में नर्सिंग को क्लीन करती है तो मैं फिर आपको बचन देना चाहता हूँ कि एक लड़ाई मैं नर्सिंग को भेजने की करूँगा लेकिन नर्सिंग अगर उसमें क्लीन नहीं होता है तो ये लड़ाई समाप्त हो जाती है लेकिन फिर भी मेरा ये प्रयास रहेगा इस पूरे प्रक्रण की CBI जाज कराई जाए मैं यही कहूंगी कि इस से हमें सीखना चाहिए अफिशिल्स को और अलर्ट होना चाहिए और और अचगे वीनी तो एजुकेट आथलीट कि क्या ले सकते हैं और क्या नहीं ले सकते हैं अगर लिया अगर वो गलत रासे में जारे तो उनकी कॉंसे क्या होंगे फ्युचर लाइ और ऐसे नेगडिवेश चीज़ और से यह नोग झाल आप एपूल एसे लिए अज़सा है और जो अज़ ज़ ज़ कि अदलेट आप टो एंग पिरीड यहां टो एंपतिते हैं you work hard you will get result and that's the only way